हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में जिसका नाम है मदर डॉटर कुकिंग शो। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी खस्ता मटर की पूरियाँ, जो कि आप सफ़र में भी यूज़ कर सकते हैं और बिना सफ़र के भी इसे खा सकते हैं। तो चलिए हम झटपट इसे बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमने ये सामग्री ले ली है, जिसकी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और स्क्रीन पर शो हो जाएगी। तो सबसे पहले यहाँ मैंने 1 कप मटर ले लिए हैं और एक अदरक का टुकड़ा ले लिया है और साथ ही में मैंने 4 से 5 Hari mirch ले ली है। अब मैं इन्हें हल्का सा पानी डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। मैं इनका एक पेस्ट रेडी कर लूँगी। पेस्ट में हमारा रेडी हो चुका है। अब मैंने यहाँ कुछ आटा ले लिया है गेहूँ का, उसमें थोड़ा नमक ऐड करके 1 कप बराबर मैंने हरा धनिया ऐड कर दिया है। थोड़ी सी मैंने इसमें हींग ऐड कर दी है, थोड़ी मैंने इसमें kali mirch ऐड कर दी है। अब मैंने 1 चम्मच खड़ा धनिया जो मैंने दरदरा कर लिया था वो ऐड कर दिया है। इसमें मैंने थोड़ी अजवाइन ऐड कर दी है, थोड़ा मैंने इसमें jeera ऐड कर दिया है, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है। आप इसमें आपकी पसंद के हिसाब से चीज़ें ऐड कर सकते हैं या कोई चीज़ आपको पसंद नहीं है तो वो हटा भी सकते हैं। अब हम चलते हैं, इसमें 2 चम्मच हमने oil ऐड कर दिया मोइन के लिए। उसके बाद में हम इसका डो की तरह एक आटा गूंद लेंगे। बना हुआ पेस्ट भी हमने इसमें ऐड कर दिया है। ये हमारे सारी सामग्री इसमें अच्छे से मिक्स करना है। अब हमें एक डो रेडी करते हुए इसमें हम थोड़ा-थोड़ा ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करते जाएंगे और एक नॉर्मल आटे का डो रेडी कर लेंगे, जैसे कि पूरी का बनता है। ये देखिए हमारा डो कितने अच्छे से रेडी हो रहा है। इसको बहुत अच्छे से आपको लगाना है मसलते हुए। ये हमारा डो रेडी है। अब हमने हल्का सा इस पर तेल लगा दिया है और इसे 10 मिनट के लिए हम अलग छोड़ देंगे। 10 मिनट रखने के बाद हम इसे एक बार इस तरह वापस मसल लेंगे। अब चलते हैं हम इसके सबसे पहले पेड़े तैयार कर लेते हैं। तो हम इस तरह से छोटे-छोटे इसके पेड़े अलग कर देंगे एक ही साइज़ के। अब हम चलते हैं इन्हें बेलने के लिए। तो इस तरह से हम इन्हें बेल लेंगे और साथ में तेल में इस तरह तल लेंगे। ये हमारी खस्ता पूरियाँ तैयार हो रही है। आप इसे आराम से 4 से 5 दिन यूज़ कर सकते हैं। अगर आप मठरी की तरह इसे यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसे थोड़ी थिक बेल कर इस तरह से कट कर लीजिए। उसे आप आराम से 8 दिन तक भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इन्हें भी इस तरह से तल लेंगे। तो हमने आपको दोनों ही ये शो कर दी है। ये हमारी छोटी मठरियाँ रेडी हो चुकी है और हमारी पूरियाँ भी रेडी हो चुकी है। ये इतनी टेस्टी है कि बिना सब्जी के भी आप खाते रह जाएंगे। आप चाहें तो आपकी पसंद से अचार या सब्जी के साथ इसे खा सकते हैं। तो है ना इतनी खस्ता और टेस्टी करारी पूरियाँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्रेस कीजिए बेल आइकन, जिससे आपको नई नई वीडियो मिलती रहे। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching.